Rural Voice AgriTech Show presented by National Cooperative Development Corporation. नमस्कार, मैं हूं हरवीर सिंह। रूरल वॉइस में आपका स्वागत है और हाजिर हूं Rural Voice AgriTech Show presented by National Cooperative Development Corporation को लेकर के। इस शो में हम कृषि और उसके सहयोगी क्षेत्र से जुड़ी तकनीक के बारे में जानकारी देते हैं, जिसका उपयोग किसान अपनी आर्थिक बेहतरी के लिए कर सकते हैं। इसमें हम लोग तकनीक के बारे में विस्तार से जानकारी देने के लिए एक एक्सपर्ट साइंटिस्ट को लेकर के आते हैं, जो इसके व्यावहारिक पक्ष को समझाता है। साथ ही हम एक ऐसे किसान या उपयोगकर्ता को भी इस शो में लेकर के आते हैं, जो उसके फ़ायदे आपके सामने बताता है। आज के रूरल वॉइस AGRITECH SHOW का हमारा विषय है बायोफ्लॉक फिशरीज प्रोसेस, जिसमें एक ऐसी तकनीक जिसमें आप कम पानी में बेहतर तरीके से मछली उत्पादन कर उसका फ़ायदा ले सकते हैं। देश में किसानों के लिए मछली पालन एक नए विकल्प के रूप में उभरा है, लेकिन अब सवाल है कि अगर आप परंपरागत तरीके से मछली पालन करना चाहते हैं तो आपको एक बड़ी जगह, बड़े तालाब की ज़रूरत होती है। लेकिन इसका विकल्प हमारे वैज्ञानिकों ने निकाला है बायोफ्लॉक फिशरी सिस्टम के रूप में। इसमें आपको बड़े तालाब की ज़रूरत नहीं होती, ना बड़ी जगह की ज़रूरत होती। यहाँ आप जो मछली उत्पादन है वो कंक्रीट के बड़े टैंकों में या प्लास्टिक के बड़े टैंकों में करते हैं, जिसमें एक बैक्टीरिया का उपयोग होता है। बैक्टीरिया के लिए पानी की ज़रूरत होती है, उस पानी में बैक्टीरिया को हवा की ज़रूरत होती है और जो मछलियों का वेस्ट है उसको वो क्लीन करता रहता है। आप 500 किलो तक मछली उत्पादन पाँच महीने में ले सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको बिजली की ज़रूरत पड़ती है, एक पंपिंग सिस्टम आपको चाहिए होता है। हालांकि शुरुआती निवेश ज़रूर ज़्यादा होता है, लेकिन बाद में आप इसमें किफ़ायती तरीके से मछली उत्पादन कर सकते हैं। ये बायोफ्लॉक फिशरी सिस्टम क्या है, किस तरीके से काम करता है, इस सारे टेक्नोलॉजी को समझाने के लिए हमारे साथ हमारे आज के एक्सपर्ट मुकेश सारन जी जुड़े हैं। Mukesh ji, rural voice AgriTech show में आपका स्वागत है। मेरा पहला सवाल आपसे है कि बायोफ्लॉक फिशरी सिस्टम क्या होता है, इस तकनीक के बारे में आप हमें बताइएगा।
बायोफ्लॉक टेक्निक अगर हम उसको संधि विच्छेद करें तो bio plus floc, bio means living organism, तो फ्लॉक मीन्स हर्ड, उनका एक समूह डेवलप करना। तो ये जो टेक्निक है हमारी, ये हम मत्स्य पालन के लिए अभी इसको यूज कर रहे हैं और मत्स्य पालन में हम और दूसरे जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं हमारे, जिनको हम देख नहीं सकते और बैक्टीरिया हैं, इन सबको कल्चर करके हम एक साथ जो है मछलियों का भी पालन करते हैं, प्लस बायोफ्लॉक यानी कि इनका बैक्टीरिया का भी कल्चर करते हैं। बैक्टीरियाज हैं उनको यूटिलाइज करके एक माइक्रोबियल प्रोटीन बनाते हैं, जो हमारी मछलियों के लिए आहार का भी काम करते हैं।
तो मुकेश जी, इसमें किस तरीके के उपकरणों की जरूरत होती है, कैसे ये सिस्टम काम कैसे करता है, उसको थोड़ा सा बताएंगे आप हमें?
सर, ये तकनीक है सर, ये दो तरह से हम इस तकनीक को अपना सकते हैं सर, या किसान भाई अपना सकते हैं। एक तकनीक है सर जिसमें जो प्लास्टिक के टैंक्स होते हैं और जो शीट होती है उन पे हम सर्कुलर टैंक्स होते हैं, उनमें शीट को बिछा करके हम कल्चर कर सकते हैं। उनका डायमीटर चार मीटर से लेकर के आठ मीटर तक हो सकता है। जो बेस्ट कल्चर प्रैक्टिस है जो हम लोग अपने फील्ड में करा रहे हैं वो आठ मीटर डायमीटर का होता है, जिससे हमको प्रोडक्शन प्लस प्रोडक्टिविटी दोनों बहुत अच्छा मिलता है।
तो कितना निवेश करना पड़ता है किसानों को इसमें, और उत्पादकता या जो है सामान्य जो परंपरागत मछली पालन है उसके मुकाबले किस तरह की होती है?
सर आप आठ टैंक टैंक जो है आठ मीटर डायमीटर के सेटअप कर, कर सकते हैं सर। और उसकी जो है सेटअप कॉस्ट है with in seven point five lakhs है, वो मतलब बेस्ट है, इसमें इसके अंदर सेटअप हो जाता है।
उत्पादकता जो परंपरागत मछली पालन है उसके मुकाबले कितनी ज्यादा मिलती है और आ, किस तरीके का उत्पादन संभव है किन मछलियों का?
एक हेक्टेयर में जो परंपरागत उत्पादकता होती है सर 20 से 25 कुंटल 30 कुंटल तक होती है, मतलब ढाई से तीन टन पर ईयर की होती है सर पर हेक्टेयर की। और ये जो हम बायोफ्लॉक टैंक सेटअप करते हैं सर, ये हमारा आठ बिस्से में लग जाता है, यानी कि या यूं कह लें सर कि पॉइंट वन हेक्टेयर में लगता है। और इसकी जो उत्पादकता है सर 20 से 25 टन तक हम उत्पादन ले सकते हैं सर इससे।
तो और जो कोई सरकारी आपने कहा मत्स्य संपदा योजना जो है उसमें किसानों को सब्सिडी और कुछ इसके लिए स्कीम है?
प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना शुरुआत की है, जिसमें से बायोफ्लॉक की जो टेक्निक है चौदह लाख रुपए की अनुमोदित की है, जो पॉन्ड की टेक्निक है। और चौदह लाख में सर महिला के लिए एस सी एस टी के लिए साठ परसेंट अनुदान यानी कि आठ लाख चालीस हजार रुपए है। और अदर देन महिला एस सी एस टी के लिए चालीस परसेंट अनुदान की व्यवस्था है, यानी कि पांच लाख साठ हजार रुपए सर।
तो मुकेश सारन जी, आप हमारे साथ रूरल वॉइस AGRITECH SHOW में जुड़े और बायोफ्लॉक सिस्टम के बारे में आपने विस्तार से जानकारी दी जो किसानों के लिए और जो नए एग्री एंटरप्रेन्योर जिन्हें मैं कहूँ वो इसको अगर उपयोग करना चाहें उनके लिए बहुत फायदेमंद होगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका rural voice AGRITECH show में जुड़ने के लिए।
थैंक यू सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर।
जैसा कि अभी आपने आज के हमारे एक्सपर्ट मुकेश सारन को सुना, और अब हम बात करेंगे आज के इस तकनीक को अपनाने वाले किसान एंटरप्रेन्योर तनवीर आलम से, जो इसके व्यावहारिक पक्ष को आपको बताएंगे। तनवीर आलम जी, आपका बहुत बहुत स्वागत रूरल वॉइस AGRITECH SHOW में। मेरा पहला सवाल आपसे यही है कि जो Bio-floc Fish Farming सिस्टम है वो आपने क्यों अपनाया और आपको कैसे लगा कि ये फायदेमंद साबित हो सकती है ये नई तकनीक?
जो नई तकनीकें हैं वो बहुत ज़्यादा मुझे अट्रैक्ट करती आ रही हैं। मैंने फर्दन अध्ययन किया तो अध्ययन करने पर यह पता चला कि बहुत कम ज़मीन में, विशेषकर शहरी क्षेत्रों में जहाँ लैंड की बहुत ज़्यादा स्कारसिटी है, वहाँ पर इस कल्चर को अपनाया जा सकता है और कम से कम ज़मीन में बहुत अधिक से अधिक जो है वो यील्ड लिया जा सकता है मछलियों का। तो हार्वेस्टिंग का कॉस्ट जो है, जो नॉर्मल कन्वेंशनल पॉन्ड में वो ज़्यादा है, इसमें बहुत ही कम है।
आपने ये जो तकनीक अपनाई, इसके लिए किस तरह के स्ट्रक्चर क्रिएट किए?
हमने चार डायामीटर के अट्ठावन टैंक का निर्माण किया है और दस डायामीटर के सात टैंकों का निर्माण किया है। जो छोटे टैंक्स हैं उस पंद्रह हज़ार लीटर का ग्रॉस वॉल्यूम आता है और बड़े टैंकों में एक लाख लीटर का पानी का कैपेसिटी है।
तो जो परंपरागत Fish Farming है उसके मुकाबले इसमें उत्पादकता कितनी ज़्यादा है, किस तरीके का मुनाफा हासिल होने की संभावना है?
एक हेक्टेयर जो लगभग ढाई एकड़ है, इसके अंदर में लगभग चार से पाँच टन का उत्पादक लोग लोग लेते आए हैं, जो सरकारी आंकड़ों से मैच खाते हैं। और कुछ किसानों की बात करें जो बहुत ज़्यादा एग्रेसिवली करते हैं, ध्यान देते हैं चीज़ों का, तो वो आठ से दस टन का उत्पादक ले लेते हैं। मैं स्पेसिफिकली अपने फार्म की मैं बात करूं जहां पर लगभग एक एकड़ में ही बना हुआ है, दूसरा एक एकड़ हमने खाली रखा हुआ है, तो उसके अंदर में कम से कम साठ टन मछली का उत्पादन हमने किया है।
तो आपने इसको अपनाया, बाकी जो किसान अगर एग्री एंटरप्रेन्योर्स या फार्मर Fish Farming में जाना चाहते हैं उनको आप क्या सुझाव देना चाहेंगे?
ये मैं ये उनसे यही कहना चाहूँगा कि इसके अंदर में अगर आप पूरा समय दे सकते हैं, जिसको हम मॉनिटरिंग सुपरविज़न के तौर पे अगर कर सकते हैं, और एक दो लेबर को रख करके हम इसको बहुत अच्छी तरीके से कम से कम ज़मीनों में इसका हम इस टेक्निक को अपना कर इससे बहुत अधिक लाभ हम कमा सकते हैं। जो लैंड सेलेक्ट करने के समय जो लोकेशन है उसका बहुत ज़्यादा ध्यान रखें, चूँकि इसमें बिजली की आवश्यकता होती है ऑक्सीजन टैंकों में देने के लिए, और जहाँ से आसानी से वो मार्केट कर सकें।
आपने तमाम सारी जानकारी दी, जो सरकार की जो योजनाएं हैं Fish Farming को बढ़ावा देने के लिए, लोगों को इसमें अट्रैक्ट करने के लिए, उसके बारे में आपका जो अनुभव है वो किस तरीके से आप बताना चाहेंगे?
मेरा ये मानना है जो पिसी कल्चर जो मत्स्य विभाग है वो बहुत अच्छे काम कर रही है, बहुत स्कीम्स नए नए लेके आ रही है। ज़रूरत इस बात की है कि ये समय सीमा को कम किया जाए, दो से तीन महीने के अंदर में उसको जो भी सहायता है वो आपूर्ति उसको प्रदान कर दी जाए। दूसरा, दूसरे विभाग हैं जैसे बिजली विभाग हैं या और किसी तरह के जो हैं जिस पर हमको डिपेंडेंट होना पड़ रहा है, तो उनसे बिजली जल्दी सप्लाई करने के लिए उनको कुछ कदम, ठोस कदम उठाए जा सकते हैं। और तीसरी बात ये रही जो बहुत ही महत्वपूर्ण है कि पिसी कल्चर के लिए जो ऑक्सीजन का इस्तेमाल होता है इसको अभी भी कमर्शियल की कैटेगरी में लेते हैं।
तो आज ज़रूरी इस बात का है कि किसानों को अधिक लाभ पहुँच सके और चूँकि 2014 के अध्यादेश के हिसाब से पिसिकल्चर को एग्रीकल्चर का दर्जा दिया गया है, तो उसके हिसाब से इनको एग्रीकल्चर कैटेगरी में बिजली उत्पादन की जाए जिससे किसानों को अधिक से अधिक लाभ हो सकता है।
तनवीर आलम जी, आप रूरल वॉइस AGRITECH SHOW में हमसे जुड़े और बहुमूल्य जानकारी आपने दर्शकों को और ख़ासतौर से किसानों के लिए दी, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
उम्मीद है आपको रूरल वॉइस AGRITECH SHOW का ये एपिसोड पसंद आया होगा। हमने इसमें आपको Bio-floc Fish Farming सिस्टम के बारे में जानकारी दी। इस तकनीक को अपनाकर जो किसान हैं या एग्री एंटरप्रेन्योर्स हैं उसको अपना फ़ायदा ले सकते हैं और अपनी आर्थिक स्थिति को बेहतर कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। अगले एपिसोड में हम लोग फिर खेती किसानी या उससे जुड़े धंधों के बारे में एक नई तकनीक की जानकारी लेकर के आएँगे। तब तक के लिए नमस्कार। आप हमसे हमारी website rural voice dot in, E N G dot rural voice dot in और हमारे email contact at rural voice dot in पर जुड़ सकते हैं। साथ ही हमारे social media handle, uh, YouTube, Facebook, Twitter, LinkedIn और इंस्टाग्राम पर जुड़कर शो के बारे में अधिक जानकारी हासिल कर सकते हैं। तब तक के लिए नमस्कार।